तो अभी ZRX coin की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस 1.1 USDT चल रही है। अच्छा खासा ब्रेकआउट हुआ है इसमें नीचे की तरफ। इसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करेंगे, कहाँ पर आपके लिए एक एंट्री पॉइंट्स हो सकता है और अगर आपने एंट्री ले रखी है तो कौन से एरिया से जहाँ तक ये जा सकता है और कितना प्रॉफिट दे सकता है, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का इथेरियम से साइन अप बोनस और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी इथेरियम अर्न कर सकते हो। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ से डाउनलोड करेंगे तभी आपको ये बोनस देखने को मिलेगा। अभी इसकी प्राइस 1.1 USDT चल रही है। अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिला, नीचे की तरफ अच्छा खासा करेक्शन है। इसकी प्राइस में एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें पाँच छः दिन पहले देखने को मिला था। ऑलमोस्ट 1.09 USDT से ये वाला एरिया टच किया था, 1.23 वाला एरिया टच किया था। अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिला था, टेन टू फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिला था। मार्केट में थोड़ा सा करेक्शन था, उसके बावजूद इसमें अच्छा खासा पंप था। उसके बाद एक करेक्शन लिया इसने और अभी इसकी प्राइस यहाँ चल रही है। एक जो सपोर्ट एरिया है ये मेंटेन करके रखा है वन USDT से लेकर वन पॉइंट वन जीरो वाला जो एरिया है, एक अच्छा खासा सपोर्ट इसके लिए है। एक अच्छा खासा सपोर्ट इसने मेंटेन करके रखा है। अगर इससे ऊपर क्लोज करता है डेली कैंडल जो है और इससे ऊपर क्लोज करता है तो हमारे लिए बहुत अच्छा है। अभी मार्केट थोड़ा सा स्टेबल चल रहा है, Bitcoin में ज़्यादा मूवमेंट नहीं है और बहुत सारे कॉइन जो है स्टेबल चल रहे हैं। तो यहाँ पर ये वाला एरिया मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे ऊपर डेली क्लोजिंग करता है तो बढ़िया रहेगा। दूसरा, अगर आने वाले दिनों में ब्रेकआउट होता है, बहुत दिनों से इसमें ब्रेकआउट नहीं हुआ, जैसे यहाँ पर एक अच्छा खासा ब्रेकआउट हुआ था, ये वाला एरिया टच किया था, फिर 1.69 वाला एरिया टच किया था और लगातार अच्छी खासी स्पाइक देखने को मिली थी। तो ये स्पाइक इसमें होती रहती बहुत बार और इस टाइप की स्पाइक आने वाले दिनों में एक्सपेक्टेड है कि पंद्रह, दस से पंद्रह दिनों में ऐसी स्पाइक हो तो आपको ऑलमोस्ट फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिलेगा डे वन डे में। तो ये वाला एरिया मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ऊपर की तरफ अगर देखें तो इसको 1.25 से लेकर 1.3 वाला जो एरिया है एक रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है, हैवी रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है। अच्छा खासा वॉल्यूम चाहिए इसको ब्रेक करने के लिए और वो वॉल्यूम आ नहीं पा रहा। जैसे यहाँ पर भी इसने ट्राई किया था 1.12 से 1.69 वाला एरिया टच किया था और वहाँ से भी इसको वापस रिजेक्शन मिला। डेली क्लोजिंग वो 1.3 से ऊपर नहीं कर पाया। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एरिया है। अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो आपके लिए वन अंडर वन USDT बहुत बढ़िया एंट्री रहेगी, बिल्कुल सेफ एंट्री अंडर वन USDT। थोड़ी सी रिस्की एंट्री भी आप अगर रिस्क एंट्री लेना चाहते हैं, थोड़ा सा रिस्क 1.1 पर अभी जहां चल रही है 1.1 से अंडर आप ले सकते हैं, थोड़ा सा एक्युमुलेट कर सकते हैं इसको कि 1.1 पर अभी चल रही है, वहाँ से थोड़ा नीचे आता, अगर वन यूएसडीटी पर आता वहाँ पर एक बाय कर लें और 95 सेंट पर आप बाय कर लें। तीन पार्ट में अपना अमाउंट जो है वो बांट लें। ऐसा फिक्स नहीं रहता है कि हम बिल्कुल परफेक्ट एंट्री ले पाएँ, जहाँ पर एंट्री लेते हैं वहाँ से भी नीचे की तरफ आ सकता है, ऊपर की तरफ भी आ सकता है। जैसे Bitcoin नीचे की तरफ मूव करता है तो सारे कॉइन्स नीचे की तरफ मूव करते हैं, ये हमेशा इस टाइप की चीज़ें रहती हैं। तो ये आपको देखना है, एक्युमुलेट, एक्युमुलेट कर लें आपका अमाउंट जो है उसको, और पोर्टफोलियो जो है वो डाइवर्सिफाई रखें। ये इस चीज़ को बहुत ध्यान रखना आपको कि एक ही कॉइन में सारा अमाउंट नहीं लगाना है, कम से कम 4 से 5 कॉइन सिलेक्ट करना है। मेटावर्स कॉइन पर भी आपको ध्यान देना है। तो ये एरिया इंपॉर्टेंट है, यहाँ से अगर ब्रेक होता है 1.25 से लेकर 1.3 वाला एरिया रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। ये एरिया अगर ब्रेक होता है, ये एरिया ब्रेक होता है तो ये एक सपोर्ट मेंटेन करके रखेगा। उसके बाद नेक्स्ट एरिया जो है 1.6 से लेकर 1.7 वाला एरिया रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा, और उसके बाद फिर 2 यूएसडीटी से लेकर 2.1 वाला एरिया। तो ऑल टाइम हाई इसका 2.4 यूएसडीटी है, वो आपको आने वाले दिनों में 3 से 4 महीने में या 2-3 महीने में भी ब्रेक करता हुआ दिख सकता है और नया हाई बनाएगा। और फर्स्ट क्वार्टर में हो सकता है, जो 2022 का जो फर्स्ट क्वार्टर है उसमें लास्ट तक हो सकता है ये 4 यूएसडीटी 5 यूएसडीटी वाला एरिया टच करता हुआ आपको दिख जाए। अच्छा खासा पोटेंशियल है इस कॉइन में, आप अच्छा खासा प्रॉफिट इसमें ले सकते हैं। बाकी इन एरियाज पर आपको नज़र रखनी है और बाय और सेल जो है वो खुद के रिसर्च, खुद के रिस्क के हिसाब से करें, खुद के टीए के हिसाब से करें। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर मैंने बोल दिया आपने आंखें बंद करके बाय कर लिया। कुछ इवेंट्स वगैरह भी होते हैं कॉइन्स के, वो भी आप जैसे आने वाले दिनों में इसका इवेंट होने वाले हैं तो उसके हिसाब से भी यहाँ पर प्राइस में मूवमेंट हो सकता है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, उसके उसी हिसाब से आपको बाय और सेल करना है, क्योंकि अमाउंट आपका है तो प्रॉफिट एंड लॉस भी आप ही का रहेगा। और वही अमाउंट लगाए जो आप 8 टू 10 मंथ होल्ड कर सकें। प्रॉफिट बुक करते रहें, प्रॉफिट ज़रूर बुक करते रहें। और अगर क्रिप्टो में नए हैं, अभी आपको 1-2 महीने हुए हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा संभल कर रहने की ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट है ये, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.